नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल टेक्निकल फ्रेंड में। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने Oppo f21 pro और oppo f21 के फ़ोन में Home Screen Mode को चेंज कैसे करेंगे, जो होम स्क्रीन स्टाइल है इसको आप लोग चेंज कैसे करेंगे। दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन करना है। सेटिंग ओपन करने के बाद यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलता है। अब यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे home screen and lock screen magazine का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। इस ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। जिससे आप लोग इस ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे देखेंगे swipe down on home screen का ऑप्शन है। ये सब सेटिंग हमें जो होम स्क्रीन की मिल जाती है, लेकिन Home Screen Mode हमें चेंज करना है तो सबसे ऊपर ही Home Screen Mode का ऑप्शन हमारे फ़ोन में दिया हुआ है। आपके फ़ोन में जहाँ कहीं भी Home Screen Mode का ऑप्शन दिखाई दे उस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। Home Screen Mode के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है जो कि हमारे फ़ोन में ऑलरेडी जो स्टैंडर्ड मोड रहता है डिफ़ॉल्ट रूप में। तो चलिए अब drawer mode अप्लाई करते हैं। drawer mode पर क्लिक करके अप्लाई के बटन पर क्लिक करेंगे। स्विच का ऑप्शन दिखाई देगा राइट साइड में, आपको स्विच के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तुरंत आपके फ़ोन में drawer mode अप्लाई हो जाएगा। जैसे drawer mode अप्लाई हो जाता है, इसके बाद हम जो सिंपल मोड भी अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं drawer mode अप्लाई हो चुका है। अब यहाँ पे लेफ्ट राइट हम जो स्लाइड करेंगे तो सभी एप्लीकेशन हमको दिखाई देंगे, लेकिन अगर हम नीचे से ऊपर की तरफ स्लाइड करते हैं तो भी सारे एप्लीकेशन दिखाई देते हैं, ऐसा जबकि स्टैंडर्ड मोड में नहीं होता है। और यहाँ पे अगर आप लोग अपने फ़ोन में सिंपल मोड को अप्लाई कर देते हैं, सिंपल मोड को अप्लाई करने के बाद आपके सभी एप्लीकेशन के साइज वगैरह बड़े हो जाते हैं, सभी फ़ॉन्ट स्टाइल बड़े हो जाते हैं। आपको एक बार दिखा देते हैं स्विच के ऑप्शन पर क्लिक करके सिंपल मोड को भी अप्लाई करके आपको लाइव प्रूफ एक बार दिखा देते हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं होम स्क्रीन पे आ चुके हैं, सभी एप्लीकेशन के साइज यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग बड़े हो चुके हैं। और इसके बाद नीचे से ऊपर की तरफ स्लाइड करेंगे तो सभी एप्लीकेशन नहीं दिखाई देंगे, सब एप्लीकेशन आपको होम स्क्रीन पे ही मिल जाएंगे। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए।